फेसलिफ्ट एमजी हेक्टर और हेक्टर प्लस। जो ग्राहक एमजी की मिड साइज एसयूवी कार खरीदना चाहते हैं, उन्हें बता दें कि जल्द कंपनी अपनी एसयूवी को अपडेट देने वाली है। एमजी मोटर अपनी हेक्टर और हेक्टर प्लस को नए एक्सटीरियर डिजाइन के साथ पेश करेगी और इनमें पहले से ज्यादा बड़ी ग्रिल और ज्यादा क्रोम का इस्तेमाल देखने को मिलेगा। इन दोनों एसयूवी कार का केबिन लेआउट को भी अपडेट किया जाएगा और इसमें अतिरिक्त फीचर भी शामिल किए जाएंगे, जिनमें मल्टी कलर एम्बिएंट लाइटिंग और बड़ा टच स्क्रीन सिस्टम जैसे फीचर शामिल होंगे। इनके इंजन में कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। Facelift Hyundai Grand i ten Nios और ओरा। हुंडई शायद ऑटो एक्सपो में तो नहीं, लेकिन इसी जनवरी ग्रैंड आई टेन न्योस और ओरा के फेसलिफ्ट वर्जन उतार सकती है। इन दोनों को कई बार टेस्टिंग के दौरान भी देखा जा चुका है, जिनसे संकेत मिले हैं कि इनमें नई बड़ी ग्रिल, बड़े एलईडी डीआरएल, नए अलॉय व्हील और अपडेटेड टेल लाइट्स दी जा सकती हैं। अनुमान लगाए जा रहे हैं कि हुंडई इन दोनों कारों में अपडेटेड इंफोटेनमेंट सिस्टम और नई अपहोल्स्ट्री भी दे सकती है। यह दोनों कारें केवल पेट्रोल इंजन में मिलेंगी। Mahindra XUV four double O EV. XUV four double O EV Mahindra की पहली लंबी रेंज वाली इलेक्ट्रिक कार है, जिसे इसी महीने भारत में लॉन्च किया जाएगा। इसे एक्सयूवी 300 पर तैयार किया गया है और इसका साइज सब 4 मीटर से ज्यादा बड़ा रखा गया है। इसमें कुछ कॉस्मेटिक अपडेट भी किए गए हैं। इसमें 39.4 किलोवाट आवर बैटरी पैक दिया गया है, जिसकी A R A I certified range चार सौ छप्पन किलोमीटर बताई गई है। यह 50 किलोवाट डीसी फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करेगी। Toyota Urban Cruiser Hyryder CNG. Bharat में जब ग्लैंजा सीएनजी की बिक्री शुरू हुई थी, तब ये जानकारी सामने आई थी कि टोयोटा जल्द हाईराइडर सीएनजी को भी लॉन्च करेगी। भारत में यह टोयोटा की दूसरी कार होगी जिसमें सीएनजी का ऑप्शन मिलेगा। टोयोटा एसयूवी में CNG kit mild hybrid power train के साथ दी जाएगी और सीएनजी मॉडल की प्राइस पेट्रोल वेरिएंट से करीब एक लाख रुपए ज्यादा हो सकती है। चौथी जनरेशन Kia Carnival. Kia Motors ने भारत में auto expo 2020 में मौजूदा जनरेशन की किया कार्निवल एमपीवी को लॉन्च किया था। अब हमारा मानना है कि कंपनी auto expo 2023 में चौथी जनरेशन कार्निवल को भारत में लॉन्च कर सकती है। नई कार्निवल पहले से काफी ज्यादा प्रीमियम और ज्यादा स्टाइलिश है। इसका केबिन भी काफी फीचर लोडेड है। हालांकि इस बार भी ये केवल डीजल इंजन में मिलना जारी रह सकती है। Facelift Tata Harrier. Tata Motors facelift Harrier से ऑटो एक्सपो में पर्दा उठा सकती है और इसके कुछ समय बाद इसे भारत में लॉन्च कर सकती है। नई हैरियर एसयूवी में कई कॉस्मेटिक और फीचर अपग्रेड दिए जाएंगे। हाल ही में टेस्टिंग के दौरान दिखे मॉडल से पता चला है कि एडास जैसे फीचर्स दिया जाएगा। फेसलिफ्ट हैरियर मौजूदा मॉडल वाले 2 लीटर डीजल इंजन में मिलना जारी रह सकती है। इसके साथ मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों गियर बॉक्स का ऑप्शन दिया गया है। कंपनी नई हैरियर का इलेक्ट्रिक वर्जन भी उतार सकती है। MG Air EV. भारत में एक बड़ी साइज की इलेक्ट्रिक एसयूवी कार उतारने के बाद अब एमजी मोटर की अगली पेशकश एक कॉम्पैक्ट साइज की इलेक्ट्रिक गाड़ी होगी। इसे MG Air EV नाम से पेश किया जा सकता है। यह गाड़ी देखने में कार से ज्यादा एक क्वाड्रसाइकिल लगती है। इंडोनेशिया में इसमें दो बैटरी पैक का ऑप्शन मिलता है और इसकी सर्टिफाइड रेंज 300 किलोमीटर तक की है। Hyundai Ioniq 5 दिसंबर 2022 में Hyundai ने Ioniq 5 के भारतीय वर्जन से पर्दा उठाया था। ये एक इलेक्ट्रिक क्रॉसओवर कार है जिसे किया EV6 वाले प्लेटफॉर्म पर तैयार किया गया है। भारत में इसकी बिक्री auto expo 2023 के दौरान शुरू हो सकती है और इसकी प्राइस 50 लाख रुपए एक्स शोरूम के करीब रखी जा सकती है। इस इलेक्ट्रिक कार में बहत्तर दशमलव छह के डब्ल्यू एच बैटरी पैक दिया गया है और इसकी फुल चार्ज में सर्टिफाइड रेंज 631 किलोमीटर है। यह अपने रेट्रो और मॉडर्न डिजाइन एलिमेंट्स और एडवांस फीचर टेक्नोलॉजी के चलते भी खूब चर्चाओं में है। 2023 में इस लिस्ट की सभी कारों को लॉन्च किया जाएगा। यहाँ बताए गए किस मॉडल को आप ज्यादा इंतजार कर रहे हैं और इसके अलावा आप किस कार की बिक्री जनवरी 2023 में देखना चाहेंगे, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। धन्यवाद।